वेधा हम स्टारबक्ष जैसी कॉफी है लए पहुछ कर्दी के पौच लेए और इसमें चेनी डालेकिंगे कि इसमें दो पैकिट दो पहले कॉफी के डालें और डाल दिया और यह तो डाल दिया और दो कॉफी के डाल दिये दो चमची में तीन चमची में लास्ट चार चमची में डाल दीए इसमें अब इसको मिक्स करेंगे एक चमच गरम पानी डालेंगे इससे गरम पानी के लिए सची में जल्दी खुलिए इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर देना है जब तक चीनी फ्रोपर घुल लाँ जाए आए पुर्फर तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे जब तक अच्छे से मिक्स ना हो जाए इसके इंगर पूरी चीमी जो हमने डाली है शुवर्ट जब तक मेल्ट अना हो जाए इसको शेक कर चहेंगे हैं जब चीनी पूरी मेल्ट हो जाएगी इसके बाद आगे कप प्रसेस करेंगे जब चीनी मेल्ट ना हो जाए इसके शेक करके रहें जब तक मेल्ट हो जाएगी है इसमें चार चंब चीनी डाली है आने कि हम चार कप पॉफी बनेगी इसमें हमारे इसमें तीरे दीरे इसमें पूरी है पानी और गरम होता है बहुत जल्दी होगा तक पानी खुलत में लाएगा तो आप देख सकते हैं यह बिल्कुल खेक हो चुकी है इस्टैन का बहुत एकदम अब सब्सक्राइब हो जाएगी बिल्कुल सब्सक्राइब हो जाएगी तब तक हम दूद कैस पर चड़ा गयाता है ताकि दूद थोड़ा गरम हो जाए तो आप देख सकते हैं पूरी थिक हो गई अच्छे से लेखी चमत से जल्दी गरने दिए लेखे तो अब हमारी पेस्ट रेडी हो चुका है कॉपी का जो कि मुसमें ना देंगे पेस्ट रेडी हो गया हमारा दन तो दूद भी गरम हो रहा है इसके बाद फिर आगे आगे और ने दूद ले लिया है अब इसमें हम दूद दालेंगे अब इसमें हम दूद टालेंगे अब इसमें हमारी प्रॉपर कॉफी रेडी हो चुकी है अब देख सकते हैं मैं डीजाइन मनाने तो नहीं आते बट यह प्रॉपर वही कॉफी है जिसमें बहुत उपर तक तो जाग ही जाग होता है जो उपर सारा जाग है और हम कॉफी पेंगे चलो देखिए जाग है कॉफी की उपर जो लगी है कॉफी की रेस्ट भी अच्छी लगी हो तो लाइक जूरू करना है क्ज़ झाल का जाग है